आपका पहला सवाल है, अंगूर की खेती के लिए कौन सा नगर प्रसिद्ध? आपके ऑप्शंस हैं A Ahmedabad, B Delhi, C Dhanbad, D Nashik. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी नासिक। आपका दूसरा सवाल है, विश्व की पहली घड़ी किस देश में बनाई गई थी? आपके ऑप्शंस हैं A America, B Bharat, C Japan, D England. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी इंग्लैंड। आपका तीसरा सवाल है, विश्व का प्रथम कागजी मुद्रा जारी करने वाला देश कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं A Japan, B Bharat, C चीन, डी अमेरिका। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चीन। आपका चौथा सवाल है, किस राजा ने अपने मां के साथ शादी की थी? आपके ऑप्शंस हैं A Shahjahan, B Babur, C Akbar, D Oedipus. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी ओडेपस। आपका पांचवा सवाल है, भारत के किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है? आपके ऑप्शंस हैं A Meghalaya, B Orissa, C Telangana, D अन्य। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी उड़ीसा। आपका छठा सवाल है, भारत के किस राज्य में सबसे अधिक सूरजमुखी का उत्पादन होता है? आपके ऑप्शंस हैं ए केरल में, बी गुजरात में, सी कर्नाटक में, डी राजस्थान में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी कर्नाटक में। आपका सातवां सवाल है, तेलंगाना राज्य की स्थापना कब हुई थी? एम। आपके ऑप्शंस हैं ए सन उन्नीस सौ निन्यानवे, बी सन दो हज़ार दो, सी सन दो हज़ार आठ, डी सन दो हज़ार चौदह।
जवाब होगा ऑप्शन डी सन दो हज़ार चौदह। आपका आठवां सवाल है, सांभर झील किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं A Srinagar, B Kashmir, C Rajasthan, D Gujarat. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी राजस्थान। आपका नौवां सवाल है, नवाबों का शहर किस शहर को कहा जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए मुंबई को, बी कानपुर को, सी लखनऊ को, डी अलीगढ़ को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी लखनऊ को। आपका दसवां सवाल है, विश्व की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? आपके ऑप्शंस हैं A Hindi, B Nepali, C Sanskrit, D Urdu. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी संस्कृत। आपका ग्यारहवां सवाल है, किस राज्य में सबसे ज्यादा सोयाबीन का उत्पादन होता है? आपके ऑप्शंस हैं A Manipur, B Karnataka, C Madhya Pradesh, D Himachal Pradesh. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। आपका बारहवां सवाल है, साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? आपके ऑप्शंस हैं ए कबड्डी से, बी क्रिकेट से, सी बैडमिंटन से, डी हॉकी से। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बैडमिंटन से। आपका तेरहवां सवाल है, कौन सा फल है जो मात्र एक दिन में पक जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए अनार, बी पपीता, सी अमरूद, डी टमाटर।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी टमाटर। आपका चौदहवां सवाल है, किस जानवर के दूध का दही नहीं जमता है? आपके ऑप्शंस हैं ए ऊंट के, बी बकरी के, सी खरगोश के, डी गाय के। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए ऊंट के। आपका पंद्रहवां सवाल है, भारत के किस राज्य में रावण का मंदिर है? आपके ऑप्शंस हैं A Meghalaya, B Rajasthan, C Chhattisgarh, D Madhya Pradesh. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी राजस्थान। आपका सोलहवां सवाल है, सिंगापुर की राजधानी कहाँ है? आपके ऑप्शंस हैं A Abu Dhabi, B Singapore, C Tokyo, D Saudi Arab. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सिंगापुर। आपका सत्रहवां सवाल है, सूर्य सबसे पहले कहाँ उदय होता है? आपके ऑप्शंस हैं ए भारत, बी चीन, C New Zealand, D Pakistan. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी न्यूजीलैंड। आपका अठारहवां सवाल है, पूरे विश्व में कितने प्रतिशत लोग अपने बाएं हाथ से लिखते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए लगभग तीन प्रतिशत लोग, बी लगभग पंद्रह प्रतिशत लोग, सी लगभग पाँच प्रतिशत लोग, डी लगभग दस प्रतिशत लोग। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी लगभग दस प्रतिशत लोग। आपका उन्नीसवां सवाल है, गौतम बुद्ध को बोध गया में किस वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ? आपके ऑप्शंस हैं ए पीपल के, बी आम के, सी केले के, डी नीम के।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए पीपल के। आपका बीसवां सवाल है, भारत के किस राज्य में मधुबनी पेंटिंग होती है? आपके ऑप्शंस हैं ए बिहार में, बी गुजरात में, सी केरल में, डी राजस्थान में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए बिहार में। आपके लिए सवाल है, भारत की सबसे पवित्र नदी कौन सी है? आपके ऑप्शंस हैं A Ganga, B Yamuna, C Godavari, D Bhagirathi. दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आप लोग कमेंट करिए और वीडियो के अंत में अपना टोटल स्कोर जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए सवालों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।